साथियों, काफी लोग ऐसा समझते हैं कि किसी की कुंडलिनी जागृत हो जाए तो उसे पूर्णता प्राप्त हो जाती है, बुद्धत्व को प्राप्त हो जाता है, जबकि ये बिल्कुल सच नहीं है। आज मैं आपको कुंडलिनी शक्ति के बारे में बताने जा रहा हूं। कुंडलिनी शक्ति जब जागृत होती है तो क्या क्वालिटियां उस साधक के अंदर आ जाती हैं जिसकी कुंडलिनी शक्ति जागृत हो जाती है। तो कुंडलिनी शक्ति को आप ऐसे समझिए जैसे हम एक बच्चा नर्सरी से पढ़ना शुरू शुरू करता है, nursery class, KG one, KG two, twelfth तक पढ़ता है, टेंथ और ट्वेल्थ तक पढ़ता है। तो टेंथ और ट्वेल्थ तक की पढ़ाई में एक बहुत लंबा सारा समय लगता है, जो कि बहुत आसान नहीं है, बहुत मेहनत भरा कार्य है। इसमें कितनी बार फेल और कितनी बार पास, बड़े स्टडी के बाद, बड़े मेहनत के बाद टेंथ और ट्वेल्थ में बच्चा आता है। तो ऐसे ही आप कुंडलिनी शक्ति को समझ लीजिए कि कोई एक साधक बहुत साधना करने के बाद उसकी कुंडलिनी शक्ति जागृत होती है। लेकिन क्या आप उस बच्चे को जो टेंथ या ट्वेल्थ में आ गया है इस योग्य समझते हैं कि वो किसी योग्य हो, हो चुका है? नहीं, अभी उसे काफी कुछ पढ़ना है। ऐसे ही जिसकी कुंडलिनी जागृत हो गई है वैसे उसके लिए अब जिसकी कुंडलिनी शक्ति जागृत हो चुकी है, आध्यात्म की यात्रा अब यहां से शुरू होती है। अभी तक जो चल रहा था मेडिटेशन वगैरह जो भी चल रहा था कुंडलिनी शक्ति जागृत होने से पहले, अब वो दिशा सही दिशा की ओर चलने लगा। अभी तक दिशाहीन था, अब उसे एक दिशा मिल गई, प्रकाश मिल गया। पहले साधक अंधेरे में था, अब प्रकाश की यात्रा है, प्रकाश के साथ उसकी यात्रा है। और उसे अभी बहुत सारी विज्ञान को, आध्यात्म के बहुत सारे विज्ञान को समझना है इस कुंडलिनी शक्ति के द्वारा। इस कुंडलिनी शक्ति के द्वारा विभिन्न बहुत तरह की सिद्धियां प्राप्त की जा सकती हैं, लेकिन एक अच्छे साधक का, जिसका उद्देश्य परम तत्व प्राप्ति का है, ईश्वर प्राप्ति का है, मोक्ष प्राप्ति का है, उसका उद्देश्य ये, ये नहीं होता कि जो है वो इन सब सिद्धियों के चक्कर में पड़े। और सिद्धियां, जितनी भी सिद्धियां हैं वो सब नेगेटिव मार्ग की ओर ले जाती हैं, जो नेगेटिव दिशाओं में जाते हैं।
और आध्यात्म की जो परम स्थिति है उसके लिए किसी सिद्धि की आवश्यकता नहीं है, उसे बस कुंडलिनी शक्ति के प्रकाश की आवश्यकता है, जिस प्रकाश में ज्ञान किया जा सके, विज्ञान किया जा सके। क्योंकि हमारे शरीर के सिर्फ हम एक शरीर देख रहे हैं, लेकिन ये पांच कोष हैं हमारे शरीर के। अन्नमय कोष, प्राणमय कोष, मने मनोमय कोष और विज्ञानमय कोष और आनंदमय कोष। इस तरह से पांच कोष हमारे मन के हैं। अन्नमय कोष वो है जो हमारा फिजिकल बॉडी है, ये शरीर जो अन्न से बनता है, हमारे खाना पीने से जो शरीर का निर्माण हो रहा है वो अन्नमय कोष है। और प्राणमय कोष जो वायु शरीर है हमारा, और मनोमय कोष जो हमारे विचार हैं, हमारे थॉट्स हैं, जिनके द्वारा हम एक दूसरे से बातचीत कर पाते हैं, एक दूसरे के बारे में सोच पाते हैं, कुछ भी करने के बारे में सोच पाते हैं, कुछ भी कर पाते हैं। और फिर उसके बाद आता, आता है विज्ञानमय कोष। इन सब का विज्ञान क्या है उसमें समझना है। और फिर आनंदमय कोश की स्थिति होती है, फिर उसके बाद मोक्ष की स्थिति होती है। आनंदमय कोश में भी मोक्ष की स्थिति नहीं है, आनंद भी एक पकड़ है अपने आप में, बंधन है। जब ये आनंद की स्थिति भी छूटती है तब, तब जो है परम तत्व की प्राप्ति, मोक्ष की प्राप्ति की स्थिति होती है। और इन सभी कोषों को समझने में, इन सभी कोष के विज्ञान को समझने में बहुत समय लगता है, बड़े धैर्य के साथ सब कुछ संभव हो पाता है। तो ऐसा ना समझें कुंडलिनी शक्ति जागृत हो जाने का अर्थ कि कोई बहुत बड़ी बात हो गई है। बात बहुत बड़ी है, क्योंकि आसान नहीं है कुंडलिनी शक्ति का जागृत होना, बिरलों में किसी की हो पाती है, लेकिन बहुत बड़ी बात नहीं है, आध्यात्म का अंत नहीं है, शुरुआत है। कुंडलिनी शक्ति जागृत होने का अर्थ है आध्यात्म की शुरुआत। अब यहां से आध्यात्म की शुरुआत होती है। जैसे टेंथ और ट्वेल्थ पास करने के बाद में आप कॉलेज में प्रवेश करते हैं, अब आपकी सही स्टडी सही दिशा में जिस ओर आप जाना चाहते हैं, उसी तरह कुंडलिनी शक्ति। एक छोटा सा वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाया था, आप लोगों को कैसा लगा?